I am के साथ अंग्रेजी बोलो। I am के साथ, I am no, मैं नहीं, I am एक सेंटेंस है, एक वर्ड है, उसके साथ हम अंग्रेजी बोलना सीखेंगे। हाँ दोस्तों, मैं केपी शुक्ला, हम shuklaedugalaxy से आज आपके लिए लेकर आया हूं एक छोटा सा बढ़िया सा बहुत प्यारा सा वीडियो, जिसमें, जिसके द्वारा, जिसको देखने के बाद में आप आज से नहीं यहीं से अंग्रेजी बोलना शुरू कर देंगे। वो क्या है? I am के साथ अंग्रेजी बोलना सीखें, I am के साथ अंग्रेजी बोलें। ये आई क्या है दोस्तों, जानते हैं? दुनिया का सबसे छोटा वर्ड, सबसे छोटा वर्ड आई है, और दुनिया का सबसे छोटा सेंटेंस भी आई है, I am है। तो आपको सबसे छोटे वर्ड, सबसे छोटे सेंटेंस के साथ में हम आज अंग्रेजी बोलना सीखेंगे आपके साथ। मैं भी सीखूंगा, आप भी सीखेंगे। तो देखते हैं इस I am का यूज करके, I am का यूज करके हम कितने सेंटेंसेस और कैसे बना सकते हैं, वो आज के वीडियो में हम ये सीखना है। आइए देखते हैं। सबसे पहले आप एक स्ट्रक्चर लीजिए अपने मन से। वो क्या है? शुरू में आपने क्या लिया है? I am. I am fix है, क्योंकि आज का ये जो वीडियो है I am से शुरू होने वाले ही सेंटेंसेस के लिए है। I am से शुरू होने वाले सेंटेंस से ही हम अंग्रेजी बोलना सीखेंगे, सेंटेंस बनाना सीखेंगे। अब I am लीजिए, अब ये बगल में एक नाउन ले लीजिए। अब example, I am a boy, I am a girl, I am a teacher, I am shopkeeper, I am driver, I am conductor, I am engineer, I am doctor, I am peon, I am headmaster, I am a teacher. इस प्रकार से आप I am के साथ में एक छोटा सा नाउन लीजिए जो इससे रिलेट करता है, कोरिलेट करता है, और फ्रैंकली तूफान मेल से बोलते चले जाइए। एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, बीस नहीं, सैकड़ों सेंटेंस। ध्यान रखना, इसको आपको कॉपी पे नोट नहीं करना है, खड़े होकर के सिंपली बोलना है। कैसे? I am a boy, मैं एक लड़का हूं। I am a girl, मैं एक लड़की हूं। I am सीमा, मैं सीमा हूं। I am करण, मैं करण हूं। I am सुमन, मैं सुमन हूं। I am doctor, मैं एक डॉक्टर हूं। I am engineer, I am, मैं एक इंजीनियर हूं। I am peon, मैं एक चपरासी हूं। I am a headmaster, मैं हेडमास्टर हूं। I am a teacher, मैं एक टीचर हूं। I am poor, मैं गरीब हूं। I am happy, मैं प्रसन्न हूं। I am pen, मैं पेन हूं। इस प्रकार के सेंटेंसेस का यूज करके बोलिए आप कितने सेंटेंस बोल सकते हैं। अब आपके पास नाउन की भरमार है, नाउन का भंडार है, नाउन का खजाना है। I am बोलिए, उसके साथ नाउन बोलिए, बन गए आपका सेंटेंस। कितने सेंटेंस बने? अनेकों बन गए। ठीक, अब जरा इसी में हम एक कदम, हम नेक्स्ट कदम बढ़ाएंगे। अब आपने I am बोला, I am के साथ में नाउन बोला और नाउन बोल करके आपने अनेकों सेंटेंस बनाए, ठीक है। अब अगर इसी को थोड़ा सा हम और ले जाएंगे, देखिए ये आप क्या देख रहे हैं, I am, देखिए ये है I am. अब I am बाद में एक एडजेक्टिव लीजिए, प्यारा सा एडजेक्टिव, फिर नाउन बोलिए। I am a tall boy, I am happy man, I am angry man, I am wise man, I am fool man, I am mad man. ठीक, इस प्रकार से I am लेंगे, उसके साथ एक बढ़िया सा छोटा सा कोरिलेट करने वाला सुटेबल एडजेक्टिव लेंगे। I am a tall boy, I am a short boy, I am a fat boy, I am a tall girl, I am happy man, I am happy woman. इस प्रकार से सेंटेंस बना करके आप I am के साथ में एक एडजेक्टिव ले रहे हैं और एडजेक्टिव के बाद में फिर क्या ले रहे हैं, एक नाउन ले रहे हैं। हो जाता I am a tall boy, मैं एक लंबा लड़का हूं। I am happy man, मैं एक खुश आदमी हूं। I am a wise teacher, मैं एक बुद्धिमान टीचर हूं। ठीक, इस प्रकार से आप अनेकों सेंटेंस बोलिए, प्रैक्टिस कीजिए, ध्यान रखिए एक बात हमेशा, अगर आपको इंग्लिश बोलने का शौक है तो ध्यान रखना, आप हमेशा छोटे से शुरू करेंगे, थोड़े से शुरू करेंगे, छोटे से शुरू करके तब बड़े पे जाएंगे। आप अचानक ऑल ऑफ सडन आप बड़े सेंटेंस में जंप लगाएंगे तो आपको वहां कंफ्यूजन होगा, ठीक ना। आपको अपनी किसी हेल्प के लिए किसी संपर्क करना होगा, रूल्स देखना होगा, ग्रामर पढ़ना होगा। इन सब चीजों से परे हटिए, आप डिसाइड कीजिए, क्योंकि आपको इंग्लिश बोलना है और बोलना है। तो ये सेंटेंस अपनाइए और दिन भर ऐसे सेंटेंस आप रिपीट करते रहिए। देखिए आपके पास कितने सेंटेंस का खजाना हो जाता है। आप देखिए नेक्स्ट है, <clears throat> अगले में क्या है, अब यहां पर देखेंगे I am, आपने वही लिया है I am जो आप पहले ले चुके हैं, क्योंकि हमारा सारा का सारा सेंटेंस क्या है, I am से है, ठीक है। I am, आगे आप एक वर्ब आईएनजी फॉर्म लेंगे। ये देखिए I am reading, I am reading, मैं पढ़ रहा हूं। I am walking, मैं चल रहा हूं। I am playing, मैं खेल रहा हूं। I am singing, मैं गा रहा हूं। I am राइटिंग, मैं लिख रहा हूं। I am watching, मैं देख रहा हूं। I am और उसके बाद में वर्ब आईएनजी। और जब हिंदी आप बोलेंगे, मैं जा रहा हूं, मैं खा रहा हूं, मैं सो रहा हूं, मैं पढ़ लिख रहा हूं, मैं लिख रहा हूं, मैं कूद रहा हूं। I am jumping, I am going, I am coming, I am walking, I am singing, I am dancing, I am playing. तो आप जाने कितने सेंटेंस बना सकते हैं। जब भी रहे कि मैं वहां ये काम कर रहा हूं, आप I am लेंगे, फिर वर्ब का आईएनजी लेंगे, ठीक। तो ये आपका सेंटेंस ढेर सारा बन करके यहां पर तैयार हो जाता है, I am और उसके साथ वर्ब आईएनजी लेकर के। अब आइए देखिए, अब आपने देखा, आपने पहले क्या देखा, I am going, I am walking, I am singing, I am reading, I am writing, I am going, I am laughing, I am crying, I am weeping.
लेकिन अब आपको वर्ब के आईएनजी के जस्ट बगल में एक आपको ऑब्जेक्ट भी ऐड करके बोलना है। नेक्स्ट, जैसे जैसे आप आगे जाते जाएंगे, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे आपको कुछ नई चीजों को जोड़ करके इसको और बड़ा बनाना होगा। और आप खुद करेंगे, आप प्रेशराइज नहीं किए जा रहे हैं, आपको खुद करना है। आपने पहले दो वर्ड का बोला, फिर तीन वर्ड लिया, फिर चार वर्ड लिया। अब आपने बोला ना I am playing, मैं खेल रहा हूं। अब इसी के साथ में एक ऑब्जेक्ट लगा दीजिए, I am playing cricket, I am playing kabaddi, I am playing kho kho, I am playing match, जो भी आप लगाना चाहें। तो ये आपका सेंटेंस हो जाएगा। I am पहले का वर्ब आईएनजी लिया है, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिया है, फिर एक सेंटेंस आपका बन गया। ठीक, अब ऐसे कितने सेंटेंस बना सकते हैं, हजारों लाखों बनाइए और बोलिए इसको। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, I am से ही आज हम I am की श्रृंखला पर हैं, ये देखिए। अब एक आपका नया आ गया I am, और I am के बाद में वर्ब को थर्ड फॉर्म लेना है। I am called, ये देखिए I am called, इसको हिंदी में बोलेंगे मैं बुलाया जाता हूं। I am called, I am invited, I am beaten, I am scolded, ठीक, I am driven away, मैं भगा दिया जाता हूं। I am scolded, मैं डांटा जाता हूं। I am beaten, मैं पीटा जाता हूं। I am called, मैं बुलाया जाता हूं। I am respected, मैं सम्मान, मेरा सम्मान किया जाता है, मतलब मेरा सम्मान होता है। I am invited, मैं निमंत्रित किया जाता हूं। सेंटेंस बनाइए, बोलिए, प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, इस बात को आप दिमाग में रखिए। ये आपके अंग्रेजी बोलने की एक सबसे बड़ी चाबी है, कुंजी है, वो क्या है? प्रैक्टिस। अगर आप सिर्फ नियम को देख करके, दिमाग में लगा करके, नियम याद करके बैठ गए हैं और कभी उस सेंटेंसेस को, उस वाक्य को आपने अपने मुंह से बोल करके उसको प्रैक्टिस करने का, शो करने का प्रयास नहीं किया है, तो वो जो रूल्स है ना, रूल्स ही बना रह जाएगा, जो कि अधिकांश लोगों के साथ ऐसा होता है, क्योंकि उनके पास में ढेर सारे रूल्स हैं, टेंसेस के सारे रूल्स हैं, सब याद है, लेकिन वो कभी भी अपने मुंह से इस सेंटेंस को बोलने का प्रयास नहीं करते, लेकिन आप करेंगे। ठीक, क्या हो जाएगा? I am called, मैं बुलाया जाता हूं। I am invited, मुझे निमंत्रित किया जाता है। जहां ये सेंटेंस रहेगा, आप इस प्रकार से I am के साथ में verb past participle third form को लेकर के ये बना सकते हैं। आप देखिए, अब अगला आ गया यहां एक छोटा सा, इसमें क्या है, I am है, I am के साथ में टू लगा है और फिर वर्ब फर्स्ट फॉर्म में देखिए I am to go, I am to go, मुझे जाना है। I am to read, मुझे पढ़ना है। I have to sing, मुझे गाना है। इस प्रकार मुझे आना है, मुझे खाना है, मुझे पढ़ना है, मुझे सोना है, मुझे उठना है, मुझे रटना है, मुझे नाचना है, मुझे गाना है। ठीक, I am to go, I am to eat, I am to read, I am to sleep, I am to wake, I am to go, I am to sing, I am I am to take bath. इस प्रकार का सेंटेंस आप प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस करके ढेर सारा सेंटेंस बना करके आप भरपूर प्रैक्टिस कीजिए, बोलिए इसको दिन भर में। एक दिन में आप देखेंगे आप तो अंग्रेजी बोलने लग गए भाई। जो आप सोच रहे थे, जो आपका सपना था, एक दिन में बोलने लग गए, एक दिन में हो गया आपका। और I am के साथ में कुछ एक, कुछ एक नियम और हमें पढ़ना है जिसका आपको ये देखना है। अगला सेंटेंस आपका ये है, ये देखिए I am, I am है, उसके बाद अबाउट टू, I am के तुरंत बाद में अबाउट टू, और अबाउट टू के बाद में वर्ब फर्स्ट फॉर्म में। I am about to go, मैं जाने वाला हूं। I am about to read, मैं पढ़ने वाला हूं। I am about to read, I am about to sleep, मैं सोने वाला हूं। तो दोस्तों इस प्रकार के सेंटेंस I am का यूज करके I am के साथ भरपूर दिल खोल करके जी भर करके अंग्रेजी बोलिए और अंग्रेजी बोल के प्रैक्टिस करके आप खुद एक अंग्रेज बन सकते हैं। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताना न भूलें, और अगर पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरे द्वारा दी जाने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you very much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी ही ज्ञान की बातों के साथ।